Bihar Live 7 खबर की तह तक। नमस्कार, मेरा नाम विक्रमादित्य है और आप देख रहे हैं Bihar Live 7। आज एक ऐसे महापुरुष का जयंती समारोह मनाया जा रहा है जो अपनी पूरी जिंदगी लोगों के बीच समर्पित कर दिए, इस देश को, इस राष्ट्र को महान बनाने के लिए, शिक्षित करने के लिए अपनी पूरी जिंदगी को समर्पित कर दिए। उस शख्स का नाम था महात्मा नारायण दास ग्रोवर। आज उनका जयंती समारोह मनाया जा रहा है। डीएवी स्कूल Jehanabad उनके जयंती के मौके पर गरीबों को भोजन करा रही है और यहाँ के एक समाज सेवी के सहयोग से, निरंजन के सब प्रिंस के सहयोग से कंबल का वितरण किया गया। तो वहीं उन पशुओं का जिनका कोई देखने वाला नहीं है, जिन्हें कोई आहार देने वाला नहीं है, जो लाचार और विवश पशु रहते हैं, उन्हें श्री कृष्ण गौशाला Jehanabad में लाया जाता है। उन लोगों को भी यहाँ चारा की व्यवस्था करने की बात कही जा रही है। मतलब जो उस महापुरुष ने अपनी पूरी जिंदगी समर्पित कर लगभग सैकड़ों डीएवी स्कूल की स्थापना कराया, उनके जयंती समारोह के मौके पर पशुओं की चिंता की जा रही है। हमारे साथ अभी मौजूद हैं Jehanabad DAV के प्रिंसिपल के के पांडे और Jehanabad के सदर एसडीओ, या फिर यूं कहें कि गौ सेवक, क्योंकि लगातार जब से आए हैं तब से गौ की सेवा में लगे रहते हैं मनोज कुमार। हम दोनों से बात करने का प्रयास करते हैं और यह भी जानने का प्रयास करते हैं कि श्री कृष्ण गौशाला Jehanabad को ये लोग किस रूप में देखना चाहते हैं। सर, स्वागत है आपका। सबसे पहला सवाल यही बनता है सर कि आप जब से लगातार आए हैं तब से गौशाला में आते हैं, यहाँ सर लगातार फाइनेंशियल क्राइसिस भी रहता है, क्या महसूस कर रहे हैं, कैसा आप चाहते हैं?
यहाँ जो है एक गौशाला जो है 1906 में टेकारी महाराज द्वारा स्थापित किया गया था। बाद में इसका जो है बिहार सरकार के कृषि एवं पशु विभाग के अंतर्गत गौशाला है। लेकिन यहाँ पर जो लाचार पशु रहते हैं या बीमार हो जाते हैं और जो बच्चे देने बंद कर देते हैं, वो पशु, उन पशुओं को यहाँ पर लोग जो है आकर के दे देते हैं। तो यहाँ तीन ही समस्या रहता है, एक जो है इनके इलाज का, फिर पशु चारा का और और भोजन का भोजन का और साथ ही सफाई का। तो हम लोग काम कर रहे हैं इसमें सफाई करीब एट्टी एटी परसेंट हो गया है, ट्वेंटी परसेंट। और यहाँ पर कुछ बच्चे हैं जो करीब पंद्रह बीस बच्चे हैं जो आकर के निरंतर यहाँ पर अपना श्रमदान देते हैं, उन्हीं के सहयोग से सफाई यहाँ पर होता है। कभी-कभी नगर परिषद से भी सफाई का में सहयोग मिलता है। और लोग द्वारा दान दिया जाता है। कुछ लोग हैं ऐसे शहर में जो देते हैं, जिनसे पशु चारा खरीदाता है और कुछ पशुओं का इलाज भी होता है, पशुपालन विभाग से भी होता है। तो एक जो हमारा ये गौशाला श्री कृष्ण गौशाला एक Jehanabad का धरोहर है। लोगों ने इसको सजो करके रखा है। करीब सत्तर अस्सी गाय यहाँ पर हमेशा जो है रहते हैं। लोगों से यही अपील है कि अपने बच्चों को यहाँ पर एक बार घुमाने के लिए लाएं, कुछ सहयोग हो तो करें, ताकि जो है जो बच्चा गाय की सेवा कर लेगा वो समझिए अपने माता पिता का भी सेवा करेगा, अन्यथा नहीं करेगा, मोबाइल में ही लगा रहेगा। तो यहाँ पर भी लोग बच्चों को घुमाएं और अगर कुछ सहयोग हो तो यहाँ दे, ताकि ये गौशाला जो Jehanabad की धरोहर है हमेशा अच्छी स्थिति में रहे और पशुओं को उचित इलाज, उचित पशु आहार मिल सके। धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। अब हम जानने का प्रयास करते हैं कि महात्मा नारायण दास ग्रोवर की जयंती पर पशुओं को भोजन देने के पीछे क्या मतलब है, क्या वजह है। डीएवी स्कूल के प्रिंसिपल हैं हमारे साथ के के पांडे सर। बताइए सर, आज जो है आपके स्कूल के उस व्यक्ति का जयंती है जो कि आपके स्कूल को बहुत कुछ दिए हैं, लेकिन आज इस मौके पर पशुओं को खाना खिलाया जा रहा है, चारा दिया जा रहा है।
नमस्ते आप सभी को। देखिए, हमारी डीएवी संस्था आर्य समाज की संस्था है और आर्य समाज में गो सेवा, गो माता की रक्षा हो, पालन हो, जब भी हम हवन करते हैं तो हर प्रतिदिन इस बात को जो है स्मरण करते हैं, गो सेवा, गो माता की रक्षा हो, पालन हो। तो केवल यज्ञशाला में बैठकर कहने से गो माता की रक्षा हो, पालन हो नहीं कुछ होता, उसके लिए धरातल पर आकर काम करना पड़ता। जब मुझे ये जानकारी मिली थी आप ही के चैनल से, हमारे जो एसडीओ अनुमंडलाधिकारी साहब हैं, उन्होंने जो है कि मैंने एक दिन देखा कि अपने से यहाँ पर आकर जो है कि वो गोबर निकाल रहे थे और सफाई कर रहे थे, तो मैंने तुरंत सर से जो है बात किया और मुझे पता चला कि यहाँ पर Jehanabad में एक बहुत अच्छी गौशाला है, लेकिन लोगों के सहयोग नहीं मिलने से वो पिछड़ रहा है। मैं भी जो है कि सर, सर से बात किया और यहाँ पर आया और उस दिन भी जो है कि हमने जो हो सकता था एक राशि दी और उस दिन संकल्प लिया कि नहीं, इस श्री कृष्ण गौशाला को जैसे भी हो सकता है डीएवी जो है, और आश्वासन भी दिया था प्रकाश जी जो आप सचिव हैं उनको कि डीएवी परिवार इसको समय समय पर जो सहयोग हो सकता है, आर्थिक, सामाजिक, जैसे भी जो है शारीरिक, हर तरह से जो है मदद करेगा। तो आज हमारे जो पूर्वज कहें इस बिहार में डीएवी संस्थाओं, संस्थाओं को स्थापित करने का श्रेय हमारे महात्मा नारायण दास ग्रोवर जी को जाता है, उनकी पुण्यतिथि है। आज के दिन गौशाला में सेवा करके बस हम अपने सभी अभिभावकों को, बच्चों को और हमारे जितने शिक्षक और शिक्षणेतर कर्मचारी हैं सबको एक संदेश देना चाहते हैं कि गो सेवा से बड़ी कोई सेवा नहीं है। ऐसा हर बच्चा जो गो सेवा करेगा वो निश्चित जो है कि अपने पूर्वजों का, अपने बड़ों का, अभिभावकों का, सभी लोगों का, अपने जो भी बड़े बुजुर्ग हैं सबकी सेवा करेगा। तो एक अच्छा संस्कार स्थापित होता है। इसके इस इसी संदेश को देने के लिए आज हम लोगों ने इस कड़ी में गो सेवा का जो है आयोजन किया है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो आप इस जो तस्वीर को देख पा रहे हैं मेरे पीछे आप देख सकते हैं वो लाचार पशु जिनका सेवा कोई नहीं करता है, उनकी सेवा करने से लोग लाचारी बताते हैं, तब ये जाकर गौशाला में आ जाता है और इन्हें खाना के लिए तरसना पड़ता है। कभी इस गौशाले की, श्री कृष्ण गौशाले की इतिहास के पन्नों में उलट कर देखिएगा तो इसका स्वर्णिम इतिहास भी दिखेगा। यहाँ के राजा टेकारी महाराज ने इसकी स्थापना कराई थी और उस वक्त के गौशाला और आज में बहुत कुछ बदल गया है, क्योंकि हमारी और आपकी मानसिकता बदल गई है। हम लोग आज सबसे पहला जिम्मेवारी तब नहीं निभाते हैं जब वो फिर से अपना गर्भधारण नहीं कर पाती है, बच्चा देने की स्थिति में नहीं रहती है, तो उन्हें हम लोग लावारिस हालात में छोड़ देते हैं। और दूसरा कि जो जिम्मेवार लोग हैं, जो सक्षम लोग हैं, वो भी ध्यान देना नहीं चाहते हैं। ऐसे में Jehanabad के उन लोगों से हम खास अपील और आग्रह करना चाहेंगे जो सक्षम हैं, आप लोग मदद करिए ताकि श्री कृष्ण गौशाला में पल रहे लगभग 80 पशुओं का आहार मिल सके और इन लोगों का जीने का आधार जो है वो मजबूत हो सके। पौष्टिक आहार नहीं मिलने की वजह से गौशाला की जितने भी पशु को आप देखेंगे उसमें आपको एहसास होगा कि कहीं ना कहीं इसे उस तरीके का भोजन नहीं मिल पाता है जो दुधारू पशुओं को दिया जाता है। बहरहाल आप लोगों से हम अपील और आग्रह ही कर सकते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोग आगे आएंगे। Jehanabad SDO के साथ कदम से कदम मिलाकर आप लोग गौशाला को फिर से एक बार स्वर्णिम इतिहास लिखने में मदद करेंगे, क्योंकि इसका इतिहास टेकारी महाराज से जुड़ा हुआ है। अभी के लिए बस इतना ही। लगातार खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihar Live 7।